आठ उन्नीस। निबंध लेखन ESSAY WRITING. निबंध लेखन एक कला है। निबंध लेखन हेतु विषय की पूरी जानकारी और भाषा पर अधिकार आवश्यक है। निबंध की विषय वस्तु को क्रमबद्ध ढंग से प्रस्तुत करना चाहिए। सरलता एवं रोचकता हेतु छोटे-छोटे अर्थपूर्ण वाक्यों का प्रयोग करना चाहिए। विषय वस्तु की मुख्य बातों को अलग-अलग अनुच्छेदों के माध्यम से व्यक्त करना चाहिए। आवश्यकता अनुसार मुहावरों एवं लोकोक्तियों के प्रयोग से निबंध की शैली प्रभावपूर्ण बनती है। परिश्रम का महत्व। परिश्रम में ही विकास का रहस्य निहित है। परिश्रम के बल पर ही मनुष्य ने ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में सभी उपलब्धियों को प्राप्त किया है। परिश्रम के बल पर ही जीवन को सुखमय बनाया जा सकता है। परिश्रम रहित व्यक्ति का जीवन दुखमय होता है। ईश्वर भी परिश्रमी व्यक्ति की ही सहायता करता है। कहा भी गया है, परिश्रम ही सफलता की कुंजी है। इतिहास साक्षी है कि जिन लोगों ने निरंतर परिश्रम किया वे सफल भी रहे। प्राचीन काल में ऋषि मुनि निरंतर तपस्या करके सिद्धियां प्राप्त करते थे। वैज्ञानिकों ने निरंतर परिश्रम द्वारा अनेक आविष्कार करके जीवन को सुखमय बनाया है। खिलाड़ी, अभिनेता, चिकित्सक, वैज्ञानिक आदि सभी के सफलता का राज परिश्रम ही है। परिश्रम के बिना कोई भी उपलब्धि नहीं प्राप्त हो सकती है। परिश्रम रहित व्यक्ति का जीवन अभिशाप एवं बोझ बन जाता है। मनुष्य के भाग्य का निर्माण उसके परिश्रम से ही होता है। मैथिली शरण गुप्त जी ने कहा भी है, बनता बस उद्यम ही विधि है, मिलती जिससे सुख की निधि है। विद्यार्थी के लिए निरंतर परिश्रम और अभ्यास नितांत आवश्यक है। जो बच्चे निरंतर परिश्रम करके अध्ययन करते हैं वे सफलता प्राप्त करते हैं। उनका जीवन सुखमय होता है। ऐसे बच्चे सभी के प्रिय होते हैं। परिश्रम से जी चुराने वाला विद्यार्थी अपने लक्ष्य से भटक जाता है। संसार की सभी उपलब्धियों के पीछे परिश्रम का ही हाथ है। परिश्रम में असंभव को भी संभव कर दिखाने की शक्ति है। मनुष्य को परिश्रम रूपी अमूल्य निधि को अपनाकर अपने जीवन को सुखमय बनाना चाहिए। सरस सुखमय जीवन का राज भी तो परिश्रम में ही निहित है। कहा भी गया है, जिसने परिश्रम किया उसका जीवन सफल रहा।
वर्षा ऋतु। भारतवर्ष को ऋतुओं का पालना कहा जाता है। यहाँ छह ऋतुएँ क्रमशः आती हैं और अपनी छटा का प्रदर्शन करती हैं। इन ऋतुओं में वर्षा ऋतु का विशेष महत्व है। कवियों ने वर्षा ऋतु को ऋतुओं की रानी कहा है। है बसंत ऋतुओं का राजा, वर्षा ऋतुओं की रानी। दिनकर, ग्रीष्म ऋतु की भयंकर गर्मी से व्याकुल सभी जीव जंतु वर्षा ऋतु की प्रतीक्षा बेसब्री के साथ करते हैं। वर्षा ऋतु आते ही चारों ओर नया उल्लास छा जाता है। गर्मी से मुरझाई वनस्पतियाँ नवजीवन पाती हैं। खेतों में खड़े पौधे हवा में झूम झूम कर वर्षा ऋतु का स्वागत करते हैं। मोर नृत्य करके अपनी प्रसन्नता प्रकट करते हैं। मेढक टर टर बोलकर मानो वर्षा ऋतु का गान करते हैं। सामान्य रूप से वर्षा की पहली बूंद पड़ते ही सबका मन खुशी से झूम उठता है। आषाढ़ मास के आते ही आकाश में काले काले बादल मंडराने लगते हैं। बादलों का गर्जन प्रारंभ हो जाता है। वर्षा की बौछारें पड़ने लगती हैं। सावन और भादों के महीने में वर्षा अपने यौवन पर होती है। कई कई दिनों तक वर्षा की झड़ी लगी रहती है। कृषि के लिए वर्षा का विशेष महत्व है। वर्षा से भूमिगत जल का संग्रह होता है। धरातलीय जल में वृद्धि होती है, जिसका उपयोग हम पूरे वर्ष करते हैं। पृथ्वी की समस्त वनस्पतियों को नवजीवन मिलता है। इसीलिए तो प्रकृति का कण कण वर्षा ऋतु में खुशी से भर उठता है। अतिवृष्टि से बाढ़ आती है। बाढ़ के कारण गाँव उजड़ने लगते हैं, नगर तबाह होने लगते हैं, धन जन की बहुत क्षति होती है, चारों ओर त्राही त्राही मच जाती है। अतिवृष्टि के कारण बाढ़ की आशंका के बावजूद वर्षा ऋतु का अपना विशेष महत्व है। व्यायाम का महत्व। अच्छा स्वास्थ्य महावरदान है। यह वरदान व्यायाम के द्वारा प्राप्त किया जा सकता है। स्वस्थ व्यक्ति मन लगाकर अपने कार्यों को करता है और जीवन में प्रगति करता है। स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क निवास करता है। स्वस्थ व्यक्ति से बीमारियाँ भी दूर रहती हैं। अच्छे स्वास्थ्य और व्यायाम का चोली दामन का साथ है। शरीर को स्वस्थ बनाए रखने हेतु व्यायाम आवश्यक है। व्यायाम से ही हमारा शरीर पुष्ट एवं स्वस्थ रहता है।
हम मानसिक रूप से भी स्वस्थ एवं सबल बनते हैं। व्यायाम के अभाव में मनुष्य रोगी हो जाता है, जिससे अपने कार्यों को ठीक ढंग से नहीं कर पाता है। रोगी और आलसी मनुष्य प्रगति नहीं कर पाते हैं। इससे वे निराशा में डूबे रहते हैं। व्यायाम ना करने वालों का शरीर बेडौल एवं मोटा हो जाता है। प्रातः भ्रमण, दौड़ना, खेलकूद, तैराकी, घुड़सवारी, योगासन आदि अनेक व्यायाम हैं। प्रातः भ्रमण से ताजगी मिलती है और मन प्रसन्न रहता है। सभी व्यायाम अत्यंत उपयोगी एवं लाभदायक हैं। व्यायाम से शरीर का रक्त संचार बढ़ता है, कमजोरी दूर होती है, बुढ़ापा जल्दी नहीं आता है, शरीर के काम करने की क्षमता में वृद्धि होती है। व्यायाम करते समय उसके नियमों का पालन करना चाहिए। आवश्यकता से अधिक व्यायाम नहीं करना चाहिए। व्यायाम खुली हवा में एवं खाली पेट करना चाहिए। व्यायाम करने के तुरंत बाद स्नान या भोजन नहीं करना चाहिए। अच्छा स्वास्थ्य व्यायाम पर निर्भर है। व्यायाम ही शरीर को स्वस्थ बनाए रखने वाला पौष्टिक भोजन है। अच्छे स्वास्थ्य वाला व्यक्ति उल्लास एवं उमंग से भरपूर जीवन जीता है, जीवन में प्रगति करता है। हमें प्रतिदिन अपनी अवस्था के अनुरूप कोई न कोई व्यायाम अवश्य करना चाहिए। हमारे राष्ट्रीय पर्व पर्व हमारे जीवन में खुशियों का संचार करते हैं। सभी पर्वों का अपना एक विशेष महत्व होता है। सामाजिक पर्व मुख्य रूप से सामाजिक मेलजोल तथा अच्छी बातों को अपनाने की प्रेरणा देते हैं। राष्ट्रीय पर्व राष्ट्र के गौरव से जुड़े होते हैं। राष्ट्रीय पर्व राष्ट्रभक्ति की भावना को बढ़ाते हैं तथा राष्ट्र के प्रति समर्पित रहने का संदेश देते हैं। स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस तथा गांधी जयंती हमारे राष्ट्रीय पर्व हैं। स्वतंत्रता दिवस हमारा प्रथम राष्ट्रीय पर्व है। गणतंत्र दिवस के दिन हमारे देश का संविधान लागू हुआ था। तीसरा पर्व हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के जन्मदिन से जुड़ा है।
स्वतंत्रता दिवस। देशभक्तों के निरंतर संघर्ष के फलस्वरूप 15 अगस्त 1947 को हमारा देश स्वतंत्र हुआ था। तभी से प्रतिवर्ष 15 अगस्त को यह पर्व पूरे देश में धूमधाम से मनाया जाता है। विद्यालयों, राज्यों की राजधानियों, जिला मुख्यालयों आदि सभी प्रमुख स्थलों पर तिरंगा फहराया जाता है और अनेक कार्यक्रम होते हैं। इस दिन देश के प्रधानमंत्री लाल किले पर राष्ट्रध्वज फहराते हैं और देश के नाम संदेश देते हैं। गणतंत्र दिवस 26 जनवरी 1950 को देश का नया संविधान लागू हुआ था। इसलिए प्रतिवर्ष 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस का पर्व मनाया जाता है। 26 जनवरी को हमारे लिए युगांतकारी महत्व है। संपूर्ण देश में यह पर्व अत्यंत हर्ष के साथ मनाया जाता है। इस दिन तिरंगा फहराया जाता है, अनेक कार्यक्रम होते हैं तथा झांकियां निकलती हैं। इंडिया गेट पर निकलने वाली भव्य परेड और झांकियों को देखने के लिए देश के कोने-कोने से लोग आते हैं। गांधी जयंती 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जन्म हुआ था। महात्मा गांधी ने सत्य और अहिंसा के बल पर देश को स्वतंत्र कराया। प्रतिवर्ष 2 अक्टूबर के दिन यह पर्व मनाया जाता है। इस दिन विद्यालयों तथा सभी प्रमुख स्थलों पर अनेक कार्यक्रम होते हैं और महात्मा गांधी के बताए रास्ते पर चलने का संकल्प लिया जाता है। राष्ट्रीय पर्व हमें यह संदेश देते हैं कि राष्ट्र सर्वोपरि है। राष्ट्र की उन्नति में ही हमारी उन्नति निहित है। राष्ट्रीय गौरव को बढ़ाने हेतु हमें सदैव प्रयत्न करना चाहिए। राष्ट्र के प्रति अपने कर्तव्यों का ठीक ढंग से पालन करना चाहिए। स्वदेश प्रेम। जिस देश में हम रहते हैं, जहाँ के अन्न जल से हमारा विकास हुआ है, उस देश के प्रति हमारे कुछ कर्तव्य होते हैं। उस देश के प्रति हमारे मन में लगाव होता है। देश के प्रति हमारे मन में लगाव या अपनेपन की भावना को देश प्रेम कहते हैं। देश प्रेम एक पवित्र भाव है। यह भाव जिस व्यक्ति में नहीं है वह पत्थर के समान है। कहा भी गया है, जो भरा नहीं है भावों से, बहती जिसमें रसधार नहीं, वह हृदय नहीं है पत्थर है, जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं।
स्वामी विवेकानंद ने राष्ट्र सेवा को परम धर्म कहा है। देश के विकास के साथ ही हमारा विकास जुड़ा है। राष्ट्र के मान सम्मान में ही हमारा मान सम्मान निहित है। देश के अन्न जल से ही हमारा पोषण होता है। देश में प्राप्त सभी सुविधाओं का हम उपयोग करते हैं। अतः मातृभूमि की सेवा से विमुख होना कृतज्ञता है। देश प्रेम की इस पवित्र भावना के कारण ही भगवान राम ने कहा था, जननी और मातृभूमि स्वर्ग से भी महान होती हैं। देश प्रेम की पवित्र भावना के कारण ही अनेक देशभक्तों ने भारत को स्वतंत्र कराने के लिए अपने प्राण दे दिए। देशभक्त अपनी परवाह न करके अनेक प्रकार की कठिनाइयों को सहन करते हैं और देश की रक्षा करते हैं। देश पर मर मिटने वाले मातृभूमि के सपूतों का नाम सदैव अमर हो जाता है। देश प्रेम का भाव व्यक्ति को त्याग, सेवा और कर्तव्य पालन की ओर अग्रसर करता है। केवल नारे लगाना या जय घोष करना ही देश प्रेम का लक्षण नहीं है। हम अपने कार्य को पूरी निष्ठा एवं ईमानदारी से करें। ऐसा कोई कार्य न करें जिससे देश का अहित हो। देश की मान मर्यादा बढ़ाने वाले कार्य करें। दूसरों में भी राष्ट्रभक्ति की भावना भरें। देश हित के लिए अपना सब कुछ अर्पित करने को तत्पर रहें। यही सच्चा देश प्रेम है। जिस देश के निवासी राष्ट्रभक्ति की भावना से युक्त होकर अपने कर्तव्य का पालन करते हैं, वह देश उन्नति की ओर अग्रसर होता है। देश की उन्नति होती है तो नागरिकों को अधिक सुख सुविधाएँ मिलती हैं। जापानियों के देश प्रेम और कर्तव्य पालन के कारण ही जापान उन्नति के शिखर पर है। हमें भी देश प्रेम की पवित्र भावना को अपनाकर अपना कर्तव्य पालन करना चाहिए। हमारे मन में यही भाव होना चाहिए, जिए तो सदा इसी के लिए, यही अभिमान रहे, यह हर्ष। निछावर कर दे हम सर्वस्व, हमारा प्यारा भारतवर्ष। दूरदर्शन। आज का युग विज्ञान का युग है। विज्ञान ने अपने आविष्कारों के द्वारा असंभव को भी संभव बना दिया है। विज्ञान के अनेक आविष्कारों में दूरदर्शन का आविष्कार भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। यह मनोरंजन का साधन है तथा शिक्षा प्राप्त करने का माध्यम भी है। दूरदर्शन का आविष्कार सन 1925 में जॉन एल बेयर्ड ने किया था।
दूरदर्शन के द्वारा आज हम घर बैठे अपनी इच्छा अनुसार विविध प्रकार के मनोरंजक कार्यक्रमों का आनंद उठा सकते हैं। दूरदर्शन ने देश में सूचना क्रांति लाने में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। आज हम घर बैठे विश्व के किसी भी भाग में घटने वाली घटनाओं की जानकारी दूरदर्शन के माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं। इस क्षेत्र में निजी भागीदारी के कारण प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा मिला है, जिससे दूरदर्शन के कार्यक्रमों की गुणवत्ता में वृद्धि हुई है। दूरदर्शन जन जागरूकता बढ़ाने में भी सहायक है। दूरदर्शन पर दिखाए जाने वाले स्वास्थ्य से संबंधित विविध कार्यक्रमों को देखकर लोग अपने स्वास्थ्य के प्रति जागरूक होते हैं। इसके विविध शैक्षिक कार्यक्रमों के द्वारा शिक्षा के प्रचार प्रसार में सहायता मिली है। दूरस्थ शिक्षा के विकास में यह सहायक है। खेलों के विकास में भी दूरदर्शन की भूमिका महत्वपूर्ण है। दूरदर्शन पर खेलों के सजीव प्रसारण को बहुत लोकप्रियता मिली है। कृषि के आधुनिकीकरण में दूरदर्शन अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। दूरदर्शन पर प्रसारित कृषि से संबंधित कार्यक्रमों को देखकर किसान लाभान्वित हो रहे हैं। उपभोक्ता की जागरूकता को बढ़ाने में भी दूरदर्शन का महत्वपूर्ण योगदान है। दूरदर्शन उद्योग, व्यापार आदि के विकास में भी सहायक है। दूरदर्शन से जहां अनेक लाभ हैं, वहीं कुछ हानियां भी हैं। अधिक टीवी देखने से आंखें खराब होती हैं। जो बच्चे अधिक टीवी देखते हैं, वे अपनी पढ़ाई पर अधिक ध्यान नहीं दे पाते। दूरदर्शन पर दिखाए जाने वाले अश्लील कार्यक्रमों का समाज पर गलत प्रभाव पड़ता है। दूरदर्शन की महत्ता दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है। देश की प्रगति, जन जागरूकता बढ़ाने, लोगों को स्वस्थ मनोरंजन प्रदान करने में इसका विशेष योगदान है। दूरदर्शन के कार्यक्रमों की गुणवत्ता बनाए रखने पर विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए। समाचार पत्र का महत्व। जिज्ञासा मनुष्य का स्वाभाविक गुण है। आदिकाल से मनुष्य में अपने आसपास तथा दूर घटी घटनाओं एवं समाचारों को जानने की जिज्ञासा रही है। मनुष्य की इसी जिज्ञासा के कारण समाचार पत्रों का विकास हुआ है।
सत्रहवीं शताब्दी में सर्वप्रथम समाचार पत्र वेनिस नगर में प्रकाशित हुआ। हमारे देश में सर्वप्रथम इंडिया गजट नामक समाचार पत्र निकला था। आज देश के विविध भागों में विविध भाषाओं में अनेक समाचार पत्र प्रकाशित होते हैं। दैनिक जागरण, राष्ट्रीय सहारा, हिंदुस्तान, स्वतंत्र भारत, पंजाब केसरी, पांचजन्य, नवभारत टाइम्स आदि कुछ प्रमुख समाचार पत्र हैं। समाचार पत्र आज के युग की आवश्यकता बन गए हैं। आज के युग में विश्व में घटित होने वाली कोई भी घटना समाचार पत्रों के माध्यम से थोड़े ही समय में प्रचारित हो जाती है। समाचार पत्रों में पाठकों के लिए कई रोचक सामग्री होती है। समाचार पत्रों से मस्तिष्क की भूख मिटती है, व्यक्ति के मानसिक स्तर में वृद्धि होती है। समाचार पत्र आज ज्ञान प्राप्ति के सबसे सस्ते, उपयोगी एवं सरल माध्यम बनते जा रहे हैं। समाचार पत्र आज केवल समाचारों तक सीमित न रहकर अनेक प्रयोजनों को सिद्ध करने लगे हैं। समाचार पत्रों में खेलकूद, राजनीति, रोजगार आदि से संबंधित तरह-तरह की सूचनाएं छपी होती हैं, जिन्हें पढ़कर लोग लाभान्वित होते हैं। समाचार पत्रों द्वारा ही लोगों को सरकारी नीतियों की जानकारी मिलती है। समाचार पत्र जनमत निर्माण के महत्वपूर्ण साधन हैं। समाचार पत्र समाज के प्रहरी हैं। समाचार पत्रों के माध्यम से सरकार की गलत नीतियों का विरोध किया जाता है। जनता के दुख दर्द से संबंधित खबरों को प्रकाशित कर सरकार का ध्यान आकृष्ट किया जाता है। ये लोकतंत्र के रक्षक और देश की उन्नति में सहायक हैं। समाचार पत्रों को विचारधारा एवं व्यक्ति के संकुचित दायरे में न बंद कर अपने कर्तव्यों का सजगता के साथ पालन करना चाहिए। समाज की बुराइयों को दूर कर स्वस्थ एवं सुंदर समाज की रचना में सहायक बनना चाहिए। अनुशासन का महत्व। किसी भी राष्ट्र की उन्नति उसके नागरिकों पर निर्भर करती है। नागरिकों के समुचित विकास के लिए अनुशासन अत्यंत आवश्यक है। अनुशासन युक्त व्यक्ति ही सफलता प्राप्त करता है।
प्रत्येक समाज में उसे सुचारू रूप से चलाने के लिए कुछ नियम बनाए जाते हैं। इन नियमों के पालन से सुव्यवस्था बनी रहती है और समाज उन्नति की ओर अग्रसर होता है। इसके अतिरिक्त प्रत्येक व्यक्ति को जीवन में उन्नति करने के लिए कुछ निश्चित नियमों का पालन करना पड़ता है। इसी प्रकार के नियमों का पालन अनुशासन के अंतर्गत आता है। समस्त प्रकृति हमारे सामने अनुशासन का आदर्श प्रस्तुत करती है। मनुष्य ने जब अनुशासन के महत्व को समझा, तभी वह सभ्यता एवं उन्नति की ओर अग्रसर हो सका। अनुशासन के बिना सामाजिक व्यवस्था भी कायम नहीं रह सकती। जीवन के प्रत्येक क्षेत्र के लिए अनुशासन आवश्यक है। खेलकूद, पढ़ाई आदि सभी क्षेत्रों में अनुशासन और श्रम के बल पर सफलता प्राप्त की जा सकती है। विद्यार्थी के जीवन में तो अनुशासन का विशेष महत्व है। जो विद्यार्थी समय से अपने सारे कार्य करता है और अनुशासन में रहकर पढ़ाई करता है, वह सफलता प्राप्त करता है। विद्यार्थी जीवन को अनुशासन का पर्याय कहना गलत ना होगा। अनुशासित विद्यार्थी ही सभी का प्रिय होता है। अनुशासन का प्रारंभ परिवार से होता है। विद्यालय में इसका विकास होता है। सच्चा अनुशासन मनुष्य को पशुता से ऊपर उठाकर मनुष्य बनाता है। अनुशासन ही वह सेतु है जिस पर चलकर मनुष्य सफलता को प्राप्त करता है। अनुशासनहीन व्यक्ति का जीवन जटिलताओं से परिपूर्ण और उद्देश्यहीन हो जाता है। अनुशासन सामाजिक, राष्ट्रीय और व्यक्तिगत आवश्यकता है। हमें स्वयं अनुशासित रहते हुए दूसरों को भी अनुशासित रहने हेतु प्रेरित करना चाहिए। समय का सदुपयोग। समय के प्रति निष्ठा ही समय का सदुपयोग है। जो व्यक्ति इसका सदुपयोग करना जान गया, वह सफलता की कुंजी को प्राप्त कर गया। समय सबसे अधिक बलवान है। हम भले ही विश्राम कर लें, लेकिन समय विश्राम नहीं करता। काल चक्र बिना रुके चलता रहता है। वह किसी की प्रतीक्षा नहीं करता। इसी कारण इसका महत्व अधिक बढ़ जाता है। इसको धन से भी अधिक महत्वपूर्ण बताया गया है। गया धन फिर वापस कमाया जा सकता है, लेकिन बीता समय वापस नहीं लौटाया जा सकता है।
संसार की प्रत्येक वस्तु को घटाया, बढ़ाया जा सकता है, लेकिन समय को नहीं। जो समय के महत्व को समझ लेता है, वही जीवन में कुछ कर पाता है, क्योंकि हमारा पूरा जीवन कुछ क्षणों, घंटों और दिनों का योग फल ही तो है। इसका सही उपयोग न करके हम प्रतिदिन इसे गंवा रहे हैं। यदि इसके बदले में हमने कुछ भी नहीं पाया तो सारा जीवन ही व्यर्थ कहलाएगा। कबीरदास जी ने इसके महत्व को समझाते हुए कहा था, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परले होएगी, बहुरी करेगो कब। छात्रों के जीवन में समय के सदुपयोग का बड़ा महत्व है। जो इस उम्र में जीवन का सदुपयोग करना सीख जाता है, वह भविष्य में सफलता की ऊंचाइयां छूता चला जाता है। टाल मटोल, हंसी मजाक और सैर सपाटे करके समय नष्ट करने वाले को पछताने का भी अवसर नहीं मिलता। मन बहलाने के साधन क्षणिक सुख दे सकते हैं, लेकिन अंत में उनका परिणाम अच्छा नहीं होता। इतिहास साक्षी है कि जिस व्यक्ति ने समय के सदुपयोग का महत्व जान लिया, उसी ने संसार पर शासन किया। जेम्स वाट ने 25 वर्ष तक परिश्रम करके ही रेल के इंजन का आविष्कार किया था। मैडम क्यूरी ने लगातार 25 वर्ष तक परिश्रम करके रेडियम को खोजा। चाणक्य ने समय के महत्व को विशिष्ट स्थान दिया था। गांधी जी ने कहा था, मित्रों के वेश में दिन हमारे सामने आते हैं और प्रकृति की अमूल्य भेंट हमें दे जाते हैं। अगर हम उनका उपयोग न करें तो वे चुपचाप लौट जाएंगे। जीवन का प्रत्येक क्षण भविष्य का निर्माता है। जो व्यक्ति इसके महत्व से अनजान बनता है, उसके पास केवल पछतावा रह जाता है। समय निष्ठा मानव जीवन के लिए बहुत उपयोगी है। इसके पुजारी के पास कभी भी समय का अभाव नहीं रहता। उसके सारे काम ठीक समय पर होते चले जाते हैं। वह प्रगति की राह पर निरंतर अग्रसर होता चला जाता है। इसे हमारे भाग्य निर्माण की आधारशिला भी कहा जा सकता है। इसी कारण सभी लोगों को और विशेषकर छात्रों को समय की कीमत अवश्य पहचान लेनी चाहिए। उनकी कोशिश होनी चाहिए कि वे प्रत्येक क्षण का सार्थक उपयोग कर सकें।
विज्ञान वरदान या अभिशाप। विज्ञान का अर्थ है किसी विषय का स्पष्ट, विशिष्ट, तथ्यपूर्ण, सुसंगत और क्रमबद्ध ज्ञान। आज का युग पूर्ण रूप से विज्ञान का युग बन गया है। विज्ञान ने हमारे जीवन में क्रांतिकारी परिवर्तन ला दिया है। सच बात तो यह है कि अब विज्ञान के बिना हमारा जीवन नहीं चल सकता है। ऐसा लगता है कि हम विज्ञान के गुलाम होकर रह गए हैं। विज्ञान ने असंभव को संभव कर दिखाया है। इसने संसार को अत्याधुनिक सुख सुविधाओं से इतना परिपूर्ण कर दिया है कि व्यक्तियों की शरीर वृद्धि के लिए आवश्यक क्रियाएं भी छूट गई हैं। लेकिन जिस प्रकार सिक्के के दो पहलू होते हैं, उसी प्रकार विज्ञान के भी दो पहलू स्वतः दृश्यमान हैं। आज हमारा जीवन विज्ञान के वरदान और अभिशाप के बीच घिरा हुआ दिखाई देता है। एक ओर जहां विज्ञान के आविष्कार अनहोनी को होनी कर दिखाने की शक्ति रखते हैं, वहीं दूसरी ओर वे हमारी जड़ें खोदने में भी सक्षम हैं। हम जिस कार से यात्रा करते हैं वह गाड़ी हमें निश्चित समय पर पहुंचा देती है। यह विज्ञान का वरदान ही है। लेकिन जब यही कार गंदा धुआं फेंक कर पर्यावरण को प्रदूषित करती है या किसी दूसरी गाड़ी से टकराकर हमारी मृत्यु का कारण बनती है, तो यही अभिशाप भी बन जाती है। सत्य तो यही है कि विज्ञान की खोजों और आविष्कारों का एकमात्र उद्देश्य मानव जाति की भलाई करना ही रहा है। विज्ञान ने मानव जीवन को पूरी तरह बदल कर रख दिया है। विज्ञान की सहायता से आज मानव धरती तो क्या, जल, वायुमंडल, अंतरिक्ष और अन्य ग्रहों तक पर विचरण करने में समर्थ हो गया है। चिकित्सा के क्षेत्र में भी विज्ञान ने अद्भुत आविष्कार किए हैं। अनेक असाध्य रोगों का उपचार ढूंढ निकाला है। मनोरंजन के क्षेत्र में भी इसने हलचल मचा दी है। कंप्यूटर का आविष्कार आज दुनिया को बदलने की ताकत रखता है। विज्ञान एक तरफ वरदान के रूप में हमारे जीवन को सुंदर बनाने में लगा हुआ है, परंतु दूसरी तरफ इसके द्वारा दी गई सभी सुख सुविधाएं प्राणघाती भी बन जाती हैं। आज ऐसे ऐसे अस्त्र शस्त्रों का विकास हुआ है जिनके बारे में इससे पहले सुना या देखा नहीं गया था। ऐसे अस्त्र शस्त्रों के एक बार प्रयोग करने मात्र से कई शहर एक साथ नष्ट हो सकते हैं। अणुशक्ति के प्रयोग से बड़े-बड़े बिजली घर भी बन सकते हैं और पलक झपकते ही लाखों लोगों की जान भी जा सकती है। यह तो हमारी विवेक बुद्धि पर निर्भर करता है कि हम इसका उपयोग किस प्रयोजन हेतु करते हैं। मेरे जीवन का लक्ष्य। जीवन में सभी की कुछ न कुछ आकांक्षाएं तथा अभिलाषाएं होती हैं। सभी के मन में अपने भविष्य को लेकर सुनहरे स्वप्न छिपे होते हैं। कुछ लोग डॉक्टर, इंजीनियर या वकील बनना चाहते हैं तो कुछ शिक्षक, कलाकार या संगीतकार। मैंने भी अपने जीवन को लेकर एक स्वप्न देखा है। मैं एक चिकित्सक या डॉक्टर बनना चाहता हूँ। आज एक चिकित्सक का रुतबा व महत्व देखकर मुझे लगता है कि मैं भी किसी दिन इसी प्रकार अपने आगे पीछे लोगों को घूमते देखूंगा। इस व्यवसाय में पैसों की कोई कमी नहीं है। थोड़ा सा नाम होते ही मरीजों की कतार आपके आने के पहले ही आपके इंतजार में बैठी नजर आती है। कितना अच्छा लगता होगा उस समय जब लोग आपको एक काबिल डॉक्टर मानकर आपके आसपास चक्कर काटते हैं। डॉक्टर बनने का निश्चय मैंने बहुत सोच समझ कर किया है। एक तरफ अमीरों का इलाज करके मैं पैसे कमाना चाहता हूँ तो दूसरी ओर उसी कमाई धन से मैं गरीब लोगों के लिए सुविधापूर्ण अस्पताल भी खुलवाना चाहता हूँ। मैं अपनी चिकित्सा से उन सभी को जीवन दान देना चाहूंगा जो इसके अभाव में तड़प रहे हैं। मैं उन गांवों में अस्पताल खुलवाने की इच्छा रखता हूँ जहां नाम मात्र के लिए भी डॉक्टर नहीं है। गांवों में मैं सुविधाएं पहुंचाकर उन लोगों का मुफ्त इलाज करवाना चाहता हूँ जो निर्धनता के श्राप से ग्रसित हैं। ईश्वर ने सभी को एक समान जीवन दिया है। उस जीवन का आनंद केवल अमीरों को ही मिले, ऐसा नहीं होना चाहिए। डॉक्टर बनने के पीछे मेरा उद्देश्य यह भी है कि मैं कैंसर जैसी बीमारी के लिए दवाई की खोज करना चाहता हूँ। मेरे अपने दादाजी का स्वर्गवास इसी बीमारी के कारण हुआ था। मैं इस बीमारी का उन्मूलन करने के उपाय एवं उपचार खोजना चाहता हूँ। इन बीमारियों पर अनुसंधान करने के लिए मैं बड़ी-बड़ी प्रयोगशालाएं खोलना चाहता हूँ। मैं सभी डॉक्टरों को भी इस दिशा में पढ़ने के लिए प्रेरित करना चाहता हूँ। मैं उन्हें अपने वास्तविक लक्ष्य की ओर अग्रसर होते देखना चाहता हूँ। मैं जानता हूँ कि डॉक्टर बनना आसान बात नहीं है, लेकिन समाज सेवी उद्देश्य दृढ़ होने के कारण मैं राह में आने वाली सभी बाधाओं का सहर्ष सामना करने को तत्पर हूँ। मैं जानता हूँ कि दृढ़ संकल्प से व्यक्ति सब कुछ पा सकता है।
ईश्वर मेरी सहायता करेगा, ऐसा मेरा पूर्ण विश्वास है। पर्यावरण प्रदूषण। बढ़ता प्रदूषण आज संसार की सबसे बड़ी समस्या है। अगर हमारे पर्यावरण में प्रदूषण इसी गति से बढ़ता रहा तो वह दिन दूर नहीं जब हर व्यक्ति को सांस लेना भी दूभर हो जाएगा। इस धरती पर उगने वाला अन्न हमारे लिए जहर बन जाए और अमृत तुल्य जल को पीना तो दूर, उसमें नहाना धोना भी संभव न रहे। यह स्थिति तो आ ही गई है कि पृथ्वी के अंदर से निकलने वाला अधिकांश पानी पीने के योग्य नहीं रह गया है। जगह-जगह बिकती बोतल बंद पानी इस बात का प्रमाण है। आज बात केवल जल के प्रदूषण की नहीं रह गई है, वरन प्रदूषण के कई प्रकार हमारे लिए चिंता का कारण बन गए हैं, जैसे वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, भूमि प्रदूषण, प्रकाश प्रदूषण आदि। सबसे पहले वायु प्रदूषण की बात करें। वायु में कई प्रकार की विषैली गैस मिल जाने के कारण वायु का संगठन बिगड़ रहा है और उसमें मनुष्यों और अन्य जीवों के लिए हानिकारक गैसों की मात्रा बढ़ रही है। इसी कारण लोगों में श्वास संबंधी रोग बढ़ रहे हैं। पानी में विभिन्न प्रकार की अशुद्धियां और रसायन मिल जाने के कारण वह काफी प्रदूषित हो चुका है। वे नदियां जो कभी जीवनदायिनी हुआ करती थीं, आज दूषित पानी का भंडार बनकर रह गई हैं। आज उनके पानी का आचमन तो दूर, लोग उनमें स्नान करते भी डरते हैं। ध्वनि प्रदूषण को हम अनियंत्रित शोर के रूप में देखते हैं। शोर की ऊंचाई खतरनाक सीमा को पार कर चुकी है। इसके कारण लोगों में बहरापन, चिड़चिड़ापन, अनिद्रा आदि रोग बढ़ रहे हैं। मिट्टी से अधिक से अधिक फसल उगने के चक्कर में उसमें अनेक प्रकार के रसायनों और कीटनाशकों का प्रयोग किया जा रहा है। इससे पैदावार तो बढ़ गई, लेकिन भूमि बंजर होने लगती है। रसायनों और कीटनाशकों के प्रयोग से मिट्टी की उर्वरा शक्ति नहीं बढ़ी, लेकिन उसका दोहन बढ़ा है। इसके कारण भूमि प्रदूषण बढ़ रहा है। बिजली के तेज और आंखों को चकाचौंध कर देने वाली रोशनी प्रदूषण पैदा कर रही है। पर्यावरण में बढ़ते प्रदूषण के अनेक कारण हैं, जिनमें प्रमुख हैं निरंतर बढ़ता औद्योगिकरण, पेड़ पौधों और वनों का कटाव, रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों का अधिक प्रयोग, लगातार बढ़ता मशीनीकरण और हमारी रहन सहन में आई बनावट। पर्यावरण प्रदूषण की रोकथाम के लिए प्रगति के पहियों को तो उल्टा नहीं घुमाया जा सकता, लेकिन ऐसे कुछ उपाय किए जा सकते हैं जिनसे खतरे को कम किया जा सकता है, जैसे मशीनों को त्रुटि रहित बनाना, नदियों के जल में शहरों का मल, कूड़ा करकट और रासायनिक कचरा न डालना, शोर कम करना, मिट्टी में रासायनिक उर्वरकों के स्थान पर कंपोस्ट खाद और जैविक खाद का प्रयोग करना, अधिक चमक वाले स्थानों से दूर रहना आदि। अपने पर्यावरण को साफ सुथरा रखना हम सब की जिम्मेदारी है, तभी हमारी पृथ्वी हरी भरी और सुखद बनी रह सकेगी। मानव और अन्य जीवों की सुरक्षा के लिए पर्यावरण को प्रदूषण से बचाना हमारा सबसे बड़ा कर्तव्य है। हमारा देश। हमारे देश का नाम भारत है। इसे हिंदुस्तान और इंडिया भी कहा जाता है। यह देश संसार के सबसे बड़े देशों में से एक है। इसका फैलाव उत्तर में हिमालय से लेकर दक्षिण में हिंद महासागर तक, पश्चिम में पाकिस्तान से लेकर पूर्व में म्यांमार तक है। अपनी श्रेष्ठ सभ्यता और सांस्कृतिक विशेषताओं के कारण हमारा देश सदा से सारे संसार में आदरणीय रहा है। हमारे देश में इतने प्रकार की विविधताएं देखने को मिलती हैं कि बाहर से आने वाले विदेशियों को तो यह एक देश लगता ही नहीं। यहाँ तरह-तरह की जलवायु और प्राकृतिक वनस्पतियां मिलती हैं। पूरे साल मौसम भी एक सा नहीं रहता। एक ही समय पर कहीं हिमपात हो रहा होता है तो कहीं गर्मी से बचने के लिए एयर कंडीशनर चल रहे होते हैं। जब मैदानों में शरीर को झुलसा देने वाली लू चलती है, तब पहाड़ों में बड़ा सुहावना और शीतल मौसम होता है। संसार में सबसे अधिक वर्षा वाले स्थल भी हमारे देश में ही हैं, तो सबसे कम वर्षा वाले स्थल भी यही हैं। हमारे देश में विभिन्न भागों में रहने वाले लोगों के रहन-सहन, वेशभूषा, खान-पान, भाषा और धार्मिक मान्यताएं एक दूसरे से बिल्कुल अलग हैं। यहाँ बोली जाने वाली भाषाओं और बोलियों की संख्या लगभग 300 है। ऊपर से देखने में तो हमारे देश में अनेक प्रकार की विविधता देखने को मिलती है, लेकिन अंदर ही अंदर एकता की भावना सभी नागरिकों को एक दूसरे से जोड़े हुए है।
जब भी कोई बाहरी आक्रमण या प्राकृतिक संकट आता है तो हम अपने सभी बाहरी भेदों को भुलाकर कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हो जाते हैं। यह सब हमारी आंतरिक एकता को ही दर्शाता है। हमारे देश की सबसे बड़ी विशेषता इसका शांतिप्रिय होना है। इतिहास इस बात का गवाह है कि भारत ने कभी किसी देश पर आक्रमण नहीं किया। हमारे देश की पवित्र माटी ने राम, कृष्ण, बुद्ध, महावीर, गांधी जैसे महान आत्माओं को जन्म दिया, जिन्होंने संसार के सामने त्याग, क्षमा और अहिंसा के अनुपम उदाहरण प्रस्तुत किए। संसार के दूसरे किसी देश में ऐसी महान आत्माओं के उदाहरण एक साथ नहीं मिलते। हमारे देश में ऐसा बहुत कुछ है जिस पर गर्व किया जा सकता है। हमारा जीवन धन्य है कि हमने एक पवित्र धरती पर जन्म लिया, जिस पर जन्म लेने के लिए देवता भी तरसते हैं।